Hello everyone, welcome to ACE UPPSC. मेरा नाम Vandana Singh है। हम UPPSC 2021 के लिए प्रैक्टिस सेट नंबर 3 इसमें डिस्कस करेंगे। ये test series current affair and notes course है, ENGLISH MEDIUM 120 days prelims 2021 course. आप इस नंबर पे व्हाट्सएप करके या टेलीग्राम करके इसको ज्वाइन कर सकते हैं। और जो हमारा 2020 वाला कोर्स था उसे डायरेक्ट 70 क्वेश्चन आए हैं। अगर आपको वेरीफाई करना है तो आप नीचे पीडीएफ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ से आपको इसको वेरीफाई कर सकते हैं। अनअकैडमी पे जो है मैं लूसेंट जनरल साइंस की जो है समरी जो है उसको मैं डिस्कस कर रही हूँ, उसको समरी एंड विद MCQ. अगर आपको लूसेंट जनरल साइंस में पढ़ने में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप ये कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपने ये कोर्स ज्वाइन कर लिया तो आपको साइंस में इसके अलावा कुछ और करने की ज़रूरत नहीं है। तो जो यूज़र नेम है मेरा ये Vandana dot Singh eighty seven user name है, तो आप इसको फॉलो कर सकते हैं मुझे अनअकैडमी पे। और रोज़ जो है 5:30 पे हमारी क्लास होती है, मंडे टू फ्राइडे 5:30 हमारी क्लास होती है। तो चलिए हम अपने प्रैक्टिस सेट जो है उसको डिस्कस करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, which article of the constitution guarantees to every citizen of India the right to reside and settle in any part of the territory of India. तो कौन सा आर्टिकल जो है जो सिटीजन हैं उनको गारंटी करता है कि वो जो है उनको राइट है to reside and settle in any part of the India. तो इसका आंसर है answer D, article 19 sub clause, article 19 sub clause 1 sub clause E. तो इसका आंसर है आर्टिकल 19 सब क्लॉज 1 सब क्लॉज ई। तो बेसिकली जो आर्टिकल 19 है उसने हमारी 6 फ्रीडम जो है, तो बेसिकली आर्टिकल 19 किससे रिलेटेड हमारा राइट टू फ्रीडम से, राइट टू फ्रीडम। और आर्टिकल 19 ने जो है हमारी 6 फ्रीडम जो मेंशन करी है to the available to the citizen. तो बेसिकली जो हमारा आर्टिकल 15 है, आर्टिकल 16 है, आर्टिकल 19 है और आर्टिकल 29 है और आर्टिकल 30 है। तो ये जो हमारे 5 आर्टिकल्स हैं बेसिकली ये जो है ये सारे जो आर्टिकल्स हैं these are for the citizens. तो ये जो आर्टिकल्स हैं these are for the Indian citizens, मतलब ये सिर्फ इंडियन सिटीजन्स के लिए हैं ये सारे आर्टिकल्स। तो हमारी जो आर्टिकल 19 है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में उसने 6 फ्रीडम की बात की है। तो पहला हमारा है freedom of speech and expression, दूसरा है freedom to assemble peacefully without arms, तीसरा है हमारा फ्रीडम टू फॉर्म एसोसिएशन, और फिर उसके बाद चौथा है freedom to move freely throughout the territory of India, and then है freedom to reside settle in any part of part of the India, and next है freedom to practice any profession. तो पहला आपका है स्पीच, दूसरा है आर्म्स, तीसरा है एसोसिएशन, एंड देन फिर उसके बाद चौथा है मूवमेंट, एंड फिर उसके बाद रिसाइड एंड देन प्रोफेशन। तो बेसिकली ये जो है आर्टिकल 19 सब क्लॉज 1 जो है उसके अंदर जो है ये आपकी 6 तरह की फ्रीडम्स की बात की गई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है article 39 A inserted by which amendment to ensure equal justice and free legal aid. तो कौन सा आर्टिकल जो है, जो आर्टिकल 39 ए है वो equal justice and free legal aid से रिलेटेड है। ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट कौन से से जो है इंसर्ट हुआ था? तो इसका आंसर है answer B 42 constitutional amendment act 1976। तो इसका आंसर है आंसर बी 42 कॉन्स्टिट्यूशनल एक्ट 1976। बेसिकली ये जो इंसर्ट हुआ था इससे आर्टिकल 39 ए इंसर्ट हुआ था, जिस, आ, जो है to ensure equal justice and free legal aid. तो बेसिकली जो ये आर्टिकल 39 ए है ये हमारा directive principle of state policy से रिलेटेड है और ये जो है हमारा आर्टिकल 42 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1976। तो आप जो है ये ईयर भी याद रखेंगे, ये ईयर है हमारा 1976। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आईएनएस सर्वेक्षण जो है एक हाइड्रोग्राफिक जो सर्वे शिप है ये डिप्लॉय हुआ था अभी किस कंट्री में to undertaking joint hydrographic survey. तो किस कंट्री में ये अभी रिसेंटली डिप्लॉय हुआ है to undertaking the joint hydrographic survey? तो इसका आंसर है आंसर सी मॉरिशस। तो ये जो है अभी रिसेंटली जो है मॉरिशस में जो है डिप्लॉय हुआ है। तो इसका हो गया answer C Mauritius. Next question हमारा, which of the following country conducted freedom of navigation operation in India's exclusive economic zone near Lakshadweep? तो कौन सी जो कंट्री है जिसने अभी रिसेंटली जो है freedom of navigation in India exclusive economic zone जो है जो लक्षद्वीप के पास वहाँ कंडक्ट किया है? तो इसका आंसर है, इसका आंसर है आंसर डी यूएसए। तो जो है यूएसए ने ये कंडक्ट किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा चूज द करेक्ट। तो यहाँ आपको दो स्टेटमेंट गिवन है। पहला है Ken meets with Yamuna in Hamirpur district and then दूसरा है Ken with Betwa in Banda district. तो जो इसका आंसर है वो आंसर है आंसर डी। दोनों स्टेटमेंट जो है वो आपके गलत हैं। एंड बेसिकली क्या है, जो केन एंड बेतवा रिवर है वो एमपी में ओरिजिनेट होती है और ये यमुना की ट्रिब्यूटरीज है। केन जो है यमुना से मिलती है बांदा में, और बांदा जो है हमारे यूपी के डिस्ट्रिक्ट में है, और जो बेतवा से मिलती है वो मिलती है हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट ऑफ यूपी। तो आप यहाँ देखेंगे कि ये जो केन रिवर है ये यमुना से मिली यहाँ बांदा में, और यहाँ हमीरपुर से जो मिली हमीरपुर से, और यहाँ ये बांदा से।
तो इसका आंसर डी हो जाएगा, दोनों स्टेटमेंट गलत है। बेसिकली दोनों स्टेटमेंट जो है इंटरचेंज थे, तो ये इसका आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which article grants fundamental right to freely profess, practice and propagate religion subject to public order, morality and health. तो कौन सा आर्टिकल जो है प्रोफेस, प्रैक्टिस एंड प्रोपोगेट करने की बात करता है रिलीजन को? तो इसका आंसर है आंसर बी आर्टिकल 25। तो बेसिकली आर्टिकल 25 जो है हमारा प्रोफेस, प्रैक्टिस एंड प्रोपोगेट से रिलेटेड है। तो यहाँ आपको अगर ये तीन वर्ड अगर आपको दिखते हैं तो आप उसमें जो है आर्टिकल 25 जो है आंख बंद करके लगा के आ जाना। तो बेसिकली जो प्रोफेस है, प्रैक्टिस है एंड प्रोपोगेट जो रिलीजन है वो हमारा आर्टिकल 25 से रिलेटेड है। तो इसका आंसर हो गया आंसर बी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, which of the following is the largest brackish water lake in India. तो सबसे ज़्यादा खारे पानी वाली इसमें लार्जेस्ट जो झील है वो कौन सी है? तो इसका आंसर है आंसर बी चिलिका लेक। तो चिलिका लेक जो है वो बेसिकली जो लार्जेस्ट ब्रैकिश वाटर जो लेक है वो इंडिया की है। तो इसका है आंसर बी चिलिका लेक। तो इसका आंसर हो जाएगा answer B Chilika lake. Next question हमारा, which of the following is the IUCN status of the Irrawaddy dolphin. तो इरावदी जो डॉल्फिन है उसका आईयूसीएन स्टेटस क्या है? तो इसका आंसर है आंसर ए एंडेंजर्ड। तो जो हमारी इरावदी जो डॉल्फिन है उसका जो आईयूसीएन स्टेटस है वो हमारा एंडेंजर्ड है। तो इसका आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, who was given the title of Mahatma by Vitthal Rao Krishnaji Wandekar. तो विठल राव कृष्णजी वांदेरकर ने किसको महात्मा का टाइटल दिया था? तो इसका आंसर है आंसर बी फूले। तो बेसिकली जो आ, हमारे जो विठल राव कृष्णजी वांडेकर हैं, एक महाराष्ट्रियन सोशल एक्टिविस्ट थे, उन्होंने जो है ज्योतिराव फूले को जो है मई 11 1888 में जो है महात्मा का टाइटल दिया था। तो इसका आंसर होगा ज्योतिराव फूले। और किसने दिया था? कृष्ण जी वांडेकर जो हैं वो महाराष्ट्रियन सोशल एक्टिविस्ट थे, उन्होंने दिया था। तो ये दोनों पॉइंट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, किसको दिया था और किसने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which became the first country to introduce a certification system that allow those who have been vaccinated against COVID-19 to access certain facilities and event. तो बेसिकली ऐसी कौन सी जो कंट्री बनी है जिसने एक सर्टिफिकेशन सिस्टम कराया कि जो वहाँ के लोग हैं उनको अलाउ करेगी कि सर्टेन फैसिलिटीज़ एंड इवेंट अगर उन्होंने कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन लगा रखी है। तो इसका आंसर है आंसर डी इजराइल। तो ऐसे जो स्ट्रिक्ट रूल्स हैं वो हमारे इसराइल ही फॉलो कर सकता है, क्योंकि बेसिकली जूज रहते हैं, they are the most educated people in the world, the maximum number of Nobel Prize are with them. तो ऐसी जो चीज़ें हैं, मतलब these this is also one of the country जो अरब नेशन से ज़्यादा पंगा ले सकती है। तो ऐसी सारी चीज़ें हैं वो जो है इसराइली जो है वो अटेम्प्ट कर सकता है। तो या मतलब ऐसी चीज़ों में कभी-कभी होता है ना कि आप गेस वर्क खेल सकते हो कि वैसे रिस्क है इसमें गेस वर्क खेलना, लेकिन जब क्वेश्चन की एक, एक तरह से आप लैंग्वेज पढ़ते हो तो अगर आपको चीज़ों का बैकग्राउंड पता है तो गेस वर्क खेल सकते हो, लेकिन गलत हो सकता है, लेकिन फिर भी आपको एक बार गेस वर्क खेलने में अगर आपका चांसेस हैं कि वो आंसर सही भी हो जाए। तो इसका आंसर है आंसर डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, drug controller general of India approved Sputnik five would be the third vaccine to be made available in India. It is developed by. तो ड्रग कंट्रोलर ऑफ जनरल ने जो है स्पुतनिक फाइव को जो है परमिशन दे दी है as a third vaccine to be developed in India, और इसको किसने डेवलप किया है? तो इसका आंसर है आंसर डी गमाइला रिसर्च। तो बेसिकली जो है स्पुतनिक फाइव जो वैक्सीन है वो हम जो है वो रशियन वैक्सीन है और इसको जिस इंस्टीट्यूट ने डेवलप किया है वो गमाइला रिसर्च है। तो ये तो एक चीज़ ये हो गई कि स्पुतनिक फाइव कौन सी कंट्री से बिलोंग करती है, रशिया से। तो ये एक पॉइंट हो गया, इसको किसने करा है, गमाइला रिसर्च ने करा है, ये दूसरा पॉइंट हो गया। तीसरा पॉइंट ये है कि जो है इसका अप्रूवल कौन देता है, तो अप्रूवल जो देता है वो डी सी जी आई देता है। तो drug controller general of India जो है वो वैक्सीन का अप्रूवल देता है। तो ये ची-, तीनों चीज़ें आपको पॉइंट जो है वो याद रखना होगा। तो इसका आंसर हो गया answer D. Okay, next question है कोवैक्सीन इज डेवलप्ड बाय, तो कोवैक्सीन को किसने डेवलप किया है? तो इसका आंसर है आंसर बी भारत बायोटेक। तो कोवैक्सीन को बेसिकली जो है भारत बायोटेक ने डेवलप किया है। तो भारत बायोटेक ने जो है कोवैक्सीन को डेवलप किया है। एंड कोविशील्ड को किसने डेवलप किया है? कोविशील्ड को जो है सीरम इंस्टीट्यूट ने डेवलप किया है। तो कोविशील्ड को सीरम इंस्टीट्यूट ने डेवलप किया है और कोवैक्सीन को जो है भारत बायोटेक ने डेवलप किया है। तो इसका जो आंसर है, सॉरी यहाँ जो है वो बी होगा। कोवैक्सीन को जो है भारत बायोटेक ने डेवलप किया है, तो आंसर यहाँ बी होगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है चूज द करेक्ट, दो स्टेटमेंट गिवन है, आपको बताना है कौन सा सही है। पहला स्टेटमेंट है Umngot is considered India's clearest, clearest river. Second, it is in Mizoram. तो इसका आंसर है आंसर ए वन ओनली। तो उम-, उमंगोट जो है वो बेसिकली, अ, इंडियाज की जो क्लियरेस्ट रिवर है, ये बिल्कुल सही है, लेकिन ये मिजोरम के अंदर नहीं है। ये जो उमंगोट है ये हमारा मेघालय के अंदर है। तो बेसिकली ये मेघालय के अंदर है, ये मिजोरम के अंदर नहीं है। तो basically it is considered as the clearest river और इट इज़ इन मेघालय। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आंसर ए, तो it is in Meghalaya. Next question है, in total how many slabs are there in GST. तो हमारे जीएसटी के अंदर जो हमारे डिफरेंट स्लैब्स हैं, तो इन टोटल हमारे जीएसटी के अंदर कितने स्लैब्स हैं? तो इसका आंसर है आंसर बी 5। तो हमारे जो जीएसटी के अंदर जो है 5, अ, स्लैब्स हैं। तो प्रेजेंट जीएसटी जो स्ट्रक्चर है वो क्या है कि, अ, 0% जो है एक स्लैब है, दूसरा 5 है, एंड 12% है, फिर 18% है, 28% है। तो ये जो टोटल है हमारे ये 5 स्लैब्स हैं जीएसटी के अंदर। तो कुछ लोग जो है इसका आंसर 4 लगा के आ जाएंगे, लेकिन इसका जो करेक्ट आंसर है वो 5 ही है, क्योंकि 0% में भी तो, 0% भी तो आप कंसीडर करेंगे ना, क्योंकि काफ़ी सारे आइटम्स को 0% पे भी तो जीएसटी लगता है ना। तो ये नहीं है कि, अ, वो नॉन टैक्स है। तो बेसिकली दे, अ, मतलब उनका जो जीएसटी है वो 0%, मतलब they are the non tax, पर उनका जीएसटी जो है उनका एक डिफाइंड स्लैब है। तो अगर आप स्लैब लेंगे तो दे, अ, they are 5 slabs, not 4। Okay, next question है हमारा, रानी का वाव picture can be seen in which currency note. तो रानी का वाव पिक्चर है कौन सी करेंसी नोट में जो है सीन होता है? तो इसका आंसर है आंसर सी 100। तो जो, अ, 100 रुपये का नोट होता है, तो आप यहाँ से 100 रुपये का नोट देख सकते हैं। तो ये 100 रुपीज़ का नोट है और इसमें जो है ये रानी का वाव बना हुआ है। तो आप जो है आपका होमवर्क क्या है कि आप सारे नोट्स जो हैं उनकी पिक्चर देखेंगे और उसको एक पेपर पे लिखेंगे। This is your homework. तो आप जो है रानी का वाव में जो है, और यहाँ आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में लिख बताएंगे इसके कि 50 के नोट्स पे क्या होता है और, अ, 500 के नोट पे क्या है, 20 के नोट पे क्या है। अ, कलर बताएंगे मुझे, कलर बताएंगे और उसकी पिक्चर बताएंगे। तो आप मुझे ये नीचे कमेंट बॉक्स में ये मुझे बताएंगे। ओके, तो आप सबका होमवर्क है ये, आप मुझे कमेंट बॉक्स में ये ज़रूर बताइए and I was waiting for your reply. तो नेक्स्ट है the tallest plunge waterfall in India is in. तो जो टॉलेस्ट प्लंज वाटरफॉल है इंडिया में कहाँ है? तो इसका आंसर है तो इसका आंसर है नोहकालिकाई। तो जो हमारा टॉलेस्ट प्लंज वाटरफॉल है इंडिया में वो नो नोहकालिकाई में है। तो बेसिकली नोहकालिकाई जो है हमारा टॉलेस्ट प्लंज वाटरफॉल है और इसकी हाइट जो है तीन सौ चालीस चालीस मीटर है और बेसिकली ये जो लोकेटेड है वो मेघालय में है, मेघालय स्टेट में है, नियर चेरापूंजी। तो चेरापूंजी बोलते हैं ना, यहाँ सबसे ज़्यादा बारिश होती है, तो वही जगह है, वहाँ मेघालय में है। ये सबसे बड़ा टॉलेस्ट प्लंज वाटरफॉल है नोहकालिकाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the United Nation has also declared 2021 as the, तो यूनाइटेड नेशन ने जो 2021 है उसको क्या डिक्लेयर किया है? तो इसका आंसर है answer A, international year of fruits and vegetable. तो ये क्वेश्चन जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि एक इंटरनेशनल उस पर डिक्लेरेशन हुआ है और अभी 2021 चल रहा है, तो 2021 क्या है, international year of fruits and vegetable. तो इसका आंसर है हमारा answer A, international year of fruit and vegetable. Next question है, यहाँ आपको टू टू स्टेटमेंट गिवन है regarding the chief election commissioner and आपको बताना है कौन सा सही है। पहला है Sushil Chandra has assumed the charge as the twenty fourth election commissioner and दूसरा है the chief election commissioner and other election commissioner hold office for five year और till they attain the age of sixty five year whichever is earlier. तो सुशील चंद्रा ने जो है ट्वेंटी फोर्थ इलेक्शन कमिश्नर का चार्ज एज्यूम किया है, ये फर्स्ट स्टेटमेंट में लिखा है। दूसरे स्टेटमेंट में लिखा है कि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है और इलेक्शन कमिश्नर है वो अपना ऑफिस जो है पाँच साल के लिए होल्ड करते हैं और या फिर जब तक उनकी जो एज है वो सिक्सटी फाइव हो जाए, मतलब जो भी चीज़ पहले होगी। तो इसका जो आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर है आंसर ए वन ओनली। पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है कि जो हमारे सुशील चंद्रा थे वो twenty fourth chief election commissioner appoint हो गए हैं। दूसरा स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है। तो दूसरा स्टेटमेंट बिल्कुल गलत इसलिए है क्योंकि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं और इलेक्शन कमिश्नर हैं, they hold the office for six years और sixty five age whichever is earlier. तो यहाँ जो होगा वो सिक्स ईयर होगा। तो these are six year in sixty five year whichever is earlier. तो इसमें यही लिखा है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर और other election commissioner office hold करते हैं six year sixty five year whichever is earlier और they can resign at any time by addressing their resignation to president. तो किसी भी टाइम वो रिजाइन कर सकते हैं और अपना रेजिग्नेशन जो है प्रेसिडेंट को दे सकते हैं। और जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है वो ऑफिस से रिमूव होता है बिल्कुल सेम ऐसे ग्राउंड में जैसे जज of the supreme court जो है वो रिमूव होता है। तो ये आपको यहाँ क्या ध्यान रखना है कि जो टेन्योर होता है वो सिक्स सौ सिक्सटी फाइव होता है। जब रिज़ाइन करते हैं तो किसको एड्रेस करते हैं? प्रेसिडेंट को। और इनका ग्राउंड क्या आता होता है रिमूवल का, इनका सेम ग्राउंड होता है जैसे जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट होता है। तो ये जो है ये क्योंकि सुशील चंद्रा जो है 24 चीफ इलेक्शन कमिश्नर अपॉइंट हुए हैं, तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर से रिलेटेड जो चीज़ें हैं आर्टिकल एंड ऑल ये सारे इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, which of the following city released first of its kind draft cycling policy. तो कौन सी सिटी जो है जिसने रिलीज किया है first of its kind draft policy, cycling draft policy? तो इसका आंसर है आंसर सी गुड़गांव। तो गुड़गांव ने जो है बेसिकली जो अपनी first of its kind draft जो साइकिलिंग पॉलिसी है उसको रिलीज किया है, तो इसका आंसर सी हो गया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा इंडियन राइनो विजन 2020 से रिलेटेड है। तो यहाँ आपको दो स्टेटमेंट गिवन है, आपको बताना है कौन सा सही है। तो choose the correct regarding Indian rhino vision 2020 IRV 2020। पहला स्टेटमेंट है it was launched in twenty, two thousand ten. और सेकंड है the goal of IRV 2020 was to increase the rhino population in Assam to 3000 by establishing the population in new area. तो द गोल इसका है कि तीन थाउजेंड पॉपुलेशन करनी है असम में by step establishing population in new area. तो इसका जो आंसर है वो है आंसर बी। तो पहला स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है, दूसरा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, क्योंकि जो इंडिया राइनो विजन 2020 है वो टू थाउजेंड फाइव में लॉन्च हुआ था। तो 2005 में लॉन्च हुआ था और इसका गोल बिल्कुल सही है। इसका काम था कि to increase the rhino population in Assam to 3000। तो 3000 तक जो है राइनो पॉपुलेशन को इंक्रीज करना, और जो ये लॉन्च हुआ था वो 2005 में हुआ था। तो I R B twenty twenty launch हुआ था 2005 में as a initiative led by government of Assam का जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है उसने, और ये पार्टनरशिप था डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया और इंटरनेशनल राइनो ऑर्गेनाइजेशन और बाकी सारी अदर ऑर्गेनाइजेशन जो है वो इसमें इंक्लूडेड थी। तो आप यहाँ ध्यान रखेंगे जो इंपॉर्टेंट हो जाता है वो असम की गवर्नमेंट थी, उसका फॉरेस्ट डिपार्टमेंट और डब्ल्यू डब्ल्यू एफ ओ है और इंटरनेशनल राइनो फाउंडेशन। तो ये बेसिकली जो है ये तीन इंपॉर्टेंट फाउंडेशन है जो इंडियन राइनो विजन जो है ट्वेंटी ट्वेंटी लॉन्च हुआ था 2005 में। नेक्स्ट है हमारा Aahar Kranti mission aims at which of the following. तो आहार क्रांति मिशन का जो एम है वो क्या है? तो इसका आंसर है answer D, both A and B. तो बेसिकली आहार क्रांति मिशन का मतलब क्या है कि बेसिकली बढ़ावा देना कि न्यूट्रिशनल बैलेंस डाइट को, मतलब बैलेंस डाइट होनी चाहिए, आपका विटामिन्स, प्रोटीन्स, आपका कार्बोहाइड्रेट, आपका फैट्स, जो है उन सब का जो है वो प्रॉपरली आपके आपके मिनरल्स, विटामिन्स और इन सब का जो है वो रेशियो मतलब बराबर होना चाहिए बॉडी में। तो बेसिकली एक बैलेंस न्यूट्रिशनल डाइट आपको मिलनी चाहिए। और दूसरा है access to all local fruits and vegetable. तो आपके जितने भी जितने लोकल फ्रूट्स और वेजिटेबल है उनका एक्सेस आपको मिलता रहे। तो बेसिकली यही बोलते हैं ना कि सीज़न में जो फल खाते हैं, मतलब आप अगर अगर आपको जो फ्रूट्स का इंटेक करना है तो उसमें दो चीज़ें आपको ज़रूर ध्यान रखनी चाहिए। पहला, ईट लोकल। अब ईट लोकल से क्या फ़ायदा है? बेसिकली क्या होता है ना कि जब आपकी बॉडी होती है तो वो जो है वो आपकी उस सराउंडिंग को और उस एनवायरनमेंट को अडॉप्ट अडेप्ट करती है। तो आप जब उसी जगह का चीज़ें खाते हैं तो आपका जो है बॉडी जो है आपकी हेल्दी रहेगी, आपका स्टमक अपसेट भी नहीं होता। एंड दूसरा चीज़ ये है कि आपके जितने भी लोकल वेंडर्स हैं उनको जो है उनको आप एम्पावर करते हो। तो जितने भी आपके लोकल वेंडर्स हैं आप उनको एम्पावर्ड एम्पावर करते हो। एक तो आप अपनी आपकी हेल्थ सुधारते हो, क्योंकि आप जितना लोकल खाओगे उससे हेल्थ सुधरेगी, और दूसरा एम्पावर करोगे। बाहर का खाने से ये बाहर का खाना मतलब जो है अगर कोई इम्पोर्टेड फूड फ्रूट्स खाते हो या ऐसा फ्रूट्स या ऐसी वेजिटेबल जो आपके यहाँ नहीं होती हैं, आपकी सराउंडिंग में नहीं होती हैं, तो उसका नुकसान तो ये है कि आप जो है अपने लोकल वेंडर को भी हार्म कर रहे हो and it's not good for health. मतलब वो आपकी जो एनवायरनमेंट है, आपकी जो बॉडी के अकॉर्डिंग जो है, आपकी बॉडी जिस चीज़ को अडेप्ट कर चुकी है उसके अकॉर्डिंग नहीं बनी है वो। तो always try to eat local, it's good for your health and you are empowering your मतलब नियर बाय जो वेंडर्स हैं, यू आर एम्पावरिंग देम। तो आहार क्रांति मिशन का जो मेन एम यही है, न्यूट्रिशन बैलेंस करना और access to local fruit and vegetable. तो बेसिकली ये जो मिशन है वो विभा भारती जो है उसने रन किया है, a global Indian scientist a technocrat forum जो है जिस्ट, उसने मिलकर ये जो है मिशन को लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Poshan Gyan a digital national digital repository on health and nutrition was launch by which of the following. तो पोषण ज्ञान जो है वो किसके थ्रू जो है लॉन्च हुआ है? तो इसका आंसर है आंसर बी, नीति आयोग। तो पोषण ज्ञान जो है बेसिकली एक नेशनल डिजिटल मतलब एक तरह का नेशनल डिजिटल वो है कि जिसमें हेल्थ एंड न्यूट्रिशन की आपकी सारी डिटेल होंगी, और इसको नीति आयोग ने जो है बिल और मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन के साथ पार्टनरशिप करके एंड बिहेवियर चेंज और अशोका यूनिवर्सिटी के साथ फाउंडेशन करके बिल एंड मेलिंडा गेट्स है इसमें, और नीति आयोग है और अशोका यूनिवर्सिटी है, इन लोगों ने मिलके जो है ये जो पोषण ज्ञान जो है नेशनल डिजिटल रिपोजिटरी वो जो है ओपन करी है। नेक्स्ट है हमारा Manas was launch for which of the following. तो मानस जो है वो किस लिए लॉन्च हुआ है? तो इसका आंसर है Answer B, to promote wellbeing across all age groups. तो बेसिकली क्या है, मानस ऐप है, ये बेसिकली एक वेलबींग ऐप है और मानस का जो फुल फॉर्म है वो हो गया M for mental, mental health and normalcy augmentation system. तो ये हो गया mental health and normalcy augmentation system. तो ये मानस की जो है फुल फॉर्म है। तो बेसिकली ये वेलबींग ऐप है और इसका बेसिकली नीति आयोग ने जो है उसको लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा, द एस फोर हंड्रेड ट्रायम्फ जो है वो क्या है? तो इसका आंसर है answer C, surface to air missile. तो एस फोर हंड्रेड जो ट्रायम्फ है वो basically surface to air missile है। तो बेसिकली एस फोर हंड्रेड ट्रायम्फ जो है basically mobile surface to air missile है, जिसको जो है रशिया ने डिज़ाइन करा है। और बेसिकली ये बहुत ज़्यादा मोस्ट डेंजरस ऑपरेशनली डिप्लॉयड जो मॉडर्न लॉन्ग रेंज मिसाइल है, जो यूएसए की जो मिसाइल है थार्ड, उससे भी ज़्यादा ये जो है डेंजरस है। तो it is the most dangerous operationally deployed modern long range missile and in the world. और ये जो है इंडिया जो ने जो है वो बेसिकली रशिया से प्रोक्योर की है और ये सरफेस टू एयर मिसाइल है। ये हमारे Telegram Channel है ACE UPPSC, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ मैं रोज़ फ्री डेली क्विज जो है अपडेट करती हूँ, यहाँ आंसर राइटिंग होती है, एडिटोरियल होता है और आप ये जो यूट्यूब चैनल है उसको भी फॉलो कर, फॉलो कर सकते हैं। Thank you and all the best.